प्रुदेश में कोरोना वाइरस के प्रकोप से पॉजिटिव मरीजों की संख्या दिनो दिन बढ़ती जा रही है इरान से लाय गए भारती नागरी को सहित राजस्थान में कोरोना के पॉजिटिव मरीजों की संख्या तरान में हो चुकी है ये बढ़ती संख्या प्रुदेश के लिए चिंता का विशय बन रही है। ऐसे में सतर्कता को लेकर शिकित्सा मंत्री डॉक्टर रगुशन्मा ने कहा कि विभाग कोरुना संक्रमन को कम करने में लगा हुआ है। प्रुदेश में कोरुना के पॉजिटिव मिले मरीजों में स से 17 लोगों को ठीक भी किया जा चुका है। प्रुदेश में एक लाग वारेंटाइन बनाने के लिए मुख्यमंत्री ने देश दिये जिसमें से 95,000 क्वारेंटाइन बनाया जा चुके हैं। आईसोलेशन के 16,000 बैट्स अभी भी उपलब्द हैं। और प्रुदेश में 27,000 से अधिक टीम्स 78,50,000 घरों का सर्वे कर तीन लाग से अधिक लोगों की स्क्रीनिंग भी कर चुकी है। प्रुदेश में चिकित्सा कर्मी लोगों को बचाने करे रंतर कारे करे हैं। भीलवारा मिसला कलेक्टर और चिकित्सा विभाग ने सरहानिय कारे किया है। अभी चिकित्सा विभाग की नेगरानी में है। खुल मिला के राजस्तान में जो एक लाग पॉरेंटाइन बैट की फेसिलिट्र डवलप करने की निरदेश मिले थे मुखे मंतरी जी के दौरा हमने 95,000 बैट्स चिन्नित कर लिए हैं। आइसुलेशन के जो बैड हैं वो भ अभरगर जाके सर्वे करने का अठातर लाग पचास ज़ार परिवारों का सर्वे उन्होंने किया और तीन करोड़ 26 लाग लोगों की स्क्रीनिंग का काम भी हुआ है। अब चूंके पडोसी राजियों से और विदेशों से बड़ी संख्या में लोग अपने अपने गाउं आए हैं शेरों में आए हैं तो हमारे लिए एक चिंता की बात और होगी है इसलिए ये जो स्क्रीनिंग का काम है या एक्टिव सर्विलेंस का काम है इसको तेज गती से करने का लक्ष हमने आने वाले दू-तिन दिन में किया है ताकि जो बचेवे लोग है या नए लोग पाएं उनमें जिन पर सिम्टोमेटिक केसेज हैं उनके सेंपल का कलेक्शन का काम हो जाए ताकि समय बद तरीके से उनकी जाचे हो जाए तो यह जो कम्यूनिटी स्प्रेड का खत्रा हमारे सामने है उससे हम राजस्तान को बचा सकते हैं गुल मिला कि हमारे पास परियाफ वेंटिलिटर हैं ड्रामस्यल को क्या जरोषित पड़े पिपि परियाफ्य मात्रा 76 कहमी तो तो तहु लों को बचा ने की काम में लगे वे है पहत Q3 कॉश इल्वडद की कुवर वह हुआ है वहां का जिला प्रसासन है, वहां जो रैपिरिट रेस्पोंस की टीम है, वहां हमारे जो चिकित साभी बाग के दल थे, करीब दोजार लोगों का दल तो गरामिन क्षेतर में और तीन सो बतीस लोगों की टीम शेर में, दो-दो तीन-तीन बार स्क्रीन किया है, एक्टिव पहले, अब वह जाके संख्या 21 हो गई है, यहां यहां पर कर्फ्यू लगा हुआ है, अजमेर में भी जो एक केस पोजिटिव आया था, वहां भी संख्या बढ़ दीप पांच हो गई है, तो कुल मिला के यह जो कॉंट्रेक्ट ट्रेशिंग का काम है, यह हमारे लिए गंभीर हो गया है, जहां पॉजिटिव केसे इसकी संख्या में बढ़ दी हुई है, यह किन-किन लोगों के संपर्क में आये हैं, वह काम जारी है, अभी तक तो सोना सो लोगों को कॉंट्रेशिंग के दायरे में हम लेके आये, लेकिन अभी संख्या और बढ़ सकती है, क्योंकि कितने लोगों के संपर्क में आये होंगे, नए मरीज, वह लोगों की भी स्क्रीनिंग होना ज़रूरी है